तो हलो मेरे किसान भाई लोग अभी हम लोग चार दीन के बाद अपना खेट बचेक है और हमारे छोटे किसान भी यह पर और यह हम लोग कुछ क्छित का नजारा कद्धू का तो अभी हम लोग गूम रहे हैं और सोचा चलो आपप लोगो भी कुछ अपडेट दिखा दे तो है कुछ हम लोग खेत कर न जारा और फाल वगेरा भी आ रहे हैं एक दो तो वैसे तो अभी फाल नजर नहीं आ रहा है एक दो बस देखने को मिल रहा है तो चलिए हमारे किसान महोदै जी कुछ दिखाए हमारे किसान भाई लोको कद्दू फाल रहा है कि नई फाल रहा है वैसे तो पिछला वीडियो में आप लोग को काफी सारा प्यार रहा अच्छा का सब यूज चल गया सोचे इस बार भी आप लोगा तो चलिए दिखाओ हमारे किसान जी अभी ढूंड रहे हैं क्या ढूंड रहा है क्दू ढूं और यहां पर बहुत बढ़ा है कर देखो देख सकते हैं अभी हम निकाल रहे हैं देख सकते कद्दू क्वैलेटी तो ऐसे निकाल रही है तो एक दू दू दिन में निकले गा हम लोकाका दू चलिए ढूंडते हैं और कद्दू तो इधर हमारा कद्दू फिर से मिल चुका है और एक देख सकते हैं बहुत ही सांदर क्वालेटी है कहां कहां पर है कहां पर दिखाओ दिखाओ निकाल के दिखाओ तो देख सकते हैं और एक पागे हैं बड़े कद्दू निकाल के दिखाओ देख सकते हैं बहुत ही अच्छा क्वालेटी निकाल रहा है और यह आप लोगों बता दें कि इस्ट वेस्ट का अनमॉल एफवान है दिखाओ गुमा के दिखाओ कैसा क्वालेटी है तो देख सकते हैं बहुत ही बहुत ही बहतरन क्वालेटी और चलिए और भी आप लोगों को दिखाते हैं तो चलिए किसान जी आगे-ागे बड़े किसान अभी चल रहे हम पीछे-पी देखने को मिल रहा है और अभी तो पूरा खेत में अभी लौकी नहीं फला है क्योंकि अभी लट्तर चल रहा है और आप लोग के तरफ कैसे क्या रेट में बीक रहा है जरूर बताना और देख सकते हैं यहां पर बहुत यह पहतरीन कद्डु है ऐसा क्यों होता है आप लोग कमेंट में जरूर बताना वैं क्योंकि यह आप लोग देख सकते यहां पर जड के पास ही फला है इस वज़ा से चोटा होगा और जड से दो-चार फीर आगे फलता है तो बहुत ही बेत्रीन होता है तो चलिए हमारे किसान जी आगे आगे जार है और इधर हमालों के था टामाटर का खेत खेत आप लोग देख सकते हैं बहुत खराब रहा टामाटर एक दो रुपिया था तो हमने छोड़ दिया देख सकते हैं टामाटर वैसे तो हमने छोड़ दिया था पर भी टामाटर फलने के लिए छोटा आने फल भी चुका है और इधर पक भी चुका है तो लिए अब आगे आप लोग को घुमाते हैं हम लोग को खेत आ कि और कि दूण रहा है कदू नहीं मिल रहा है कदून कैसे नहीं मिल रहा है देखो तो यह कदू नहीं है निकाल रहा है बड़े बड़े कदू तो चलिए आब आप लोग को अगला खेत में दिखाएंगे एफ यू मोमेंट्स लेटर तो फिलाल अभी हम लोग आ चुके हैं दूसरा खेत में और चलिए आप दिखाते हैं चलो दिखा किधर किधर कदू कैसा फॉल रहा है उसब को दिखा किधर तो हमारे किसान जी अभी दिखाएंगे जल जड़ के पास छोटा-छोटा क्यों फल आ रहा है वैसे तो जैसे तना के दूर वाले फसल तो बहुत ही सांदार है चलिए आप दिखाते हैं हमारे किसान जी बड़े फल चलो दिखाएंगे तो देख सकते हैं यह तो देख सकते हैं यह इसी चमक है बहुत ही हरा और वाइट का कंबिनेशन है देख सकते हैं और बहतरीन अफिव आवर्स लेटर तो मेरे किसान भाई लोग अभी हम लोग जो पुराना कद्दू लगाया था उसका खेत को सफाई कर रहें तो हमारे इधर बड़े किसान भी सफाई कर रहें तो दे क्लाइन ढेख सकते हैं कि व हमारा यह एक साल हो चुका है तो इस में हम लोगत जो फसलले लिए तो नहां से इस कद्दू का सफाई कर रहे हैं तो देख सकते हैं हमारे छोटे महान किसान काम पे लगे हुए हैं तो इसके लिए एक लाइक बन सकता है और कमेंट भी कर सकते हैं मेरे किसान भाई लोग तो हम लोग अपसे कोसिच करेंगे डेली आप लोग को वीडियो आप लोग क आने का तो ऐसे अभी भी साम हो चुका है आप लोग देख सकते हैं इधर सूरज भी ढलने वाला है और हम लोग अभी तोचे थोड़ा देरी रेष्ट फिरी थे तो ये हम क्यों रेष्ट करें थोड़ा सा काम पर लग जाते हम लोग के दिए फ्यू मोमेंट्स लेटर तो मेरे किसान भाइब अभी तक हम लोग पूरा काम करके यहां का पूरा कद्दू का जो वेस्ट जो रताएं थी सबको हमने साफ कर दिया अप लोग देख सकते हैं तो आप लोग यहीं पर आंद करते हैं मेरे किसान भाइब अच्छा लगे का तो वीडियो को लाइक कर देना और च